हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से chapter number six lines and angles से क्वेश्चन लिया गया है। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 6.2 का क्वेश्चन नंबर थ्री है। इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। इस चैप्टर की और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां पर जाकर के देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। Question number three, in figure 6.30, if AB parallel to CD, EF perpendicular to CD and angle GED is equal to 126 degree, find angle AGE, angle GEF and angle FGE। देखो यहाँ पर एंगल कौन कौन सा फाइंड करना है, सबसे पहले ये बता देते हैं। देखो AGE, AGE सबसे पहले हमें ये वाला एंगल फाइंड करना है। फिर यहाँ पे बोला है GEF, GEF ये वाला एंगल फाइंड करना है, ठीक। फिर हमसे बोला है FGE, FGE फिर ये वाला एंगल फाइंड करना है, ठीक है। और दिया क्या है, एक तो हमें ये बताया है कि AB parallel to CD है, ये वाली लाइन इस वाली लाइन के पैरेलल है, और EF, ये जो EF है इस वाली लाइन पर परपेंडिकुलर है, ठीक है। परपेंडिकुलर का मतलब होता है कि 90 डिग्री बनाने वाली लाइन, ठीक है। तो यहाँ पर सॉल्यूशन सबसे पहले जो गिवन है वो लिख लेते हैं। गिवन हमको दिया गया है angle GED is equal to 126 degree as, ये देखो ये पैरेलल है ना, AB parallel to CD and GE is a transversal, transversal, okay. तो GE जब ट्रांसवर्सल है तो आप देख सकते हो जैसे यहाँ पर ये AB है और ये CD है और ये ट्रांसवर्सल है। अब ये वाला जो एंगल होगा इस वाले एंगल के इक्वल होगा, और ये वाला जो एंगल है ये हमें दिया गया है, देखो GED, ठीक है, GED हमें दिया गया है, और ये वाला है हमारा क्या, AGE, क्या है AGE, AGE हमें फाइंड करना है। तो देखो क्या होगा, angle AGE is equal to angle ये GED, GED। अब इसका रीजन क्या है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। क्या चीज, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ओके। अब ध्यान से देखना, जो GED है, GED उसकी वैल्यू दिया है 126 डिग्री, तो ये हो जाएगा angle AGE is equal to 126 degree. एक क्वेश्चन का आंसर हमने फाइंड कर लिया। अब दूसरा है हमारे पास कि GED, GED यहां पर है, क्लियर। अब मैं इसको थोड़ा फिर से बनाता हूं।
देखो ये हमारे पास पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल है, यहाँ पर है हमारे पास GED और यहाँ पर एक परपेंडिकुलर है। परपेंडिकुलर का मतलब होगा कि ये 90 डिग्री है और ये वाला पूरा हमें दिया गया है GED। Further angle GED is equal to, देखो अब GED ये पूरा है और इसमें दो एंगल है, तो इसके और प्लस इसके सम के इक्वल हो जाएगा, यानी कि angle GEF plus angle FED, ठीक है, ये हमारा है F, यानी कि ये वाला एंगल और प्लस ये वाला एंगल दोनों का सम कितना हो जाएगा GED के। और एक बात देखो, यहाँ पर इसकी वैल्यू दी गई है, ये भी दिया गया है क्योंकि ये परपेंडिकुलर बोला है तो 90 डिग्री होगा, तो वैल्यू पुट कर देते हैं। GED हो जाएगा 126 degree plus angle GEF plus FED हो जाएगा हमारे पास 90 डिग्री, कितना हो जाएगा 90 डिग्री, ठीक है। तो इस 90 डिग्री को जब इधर लाएँगे तो माइनस कर देंगे, क्योंकि इधर प्लस है तो इधर माइनस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 126 degree minus 90 degree is equal to angle GEF। Okay, अच्छा इसको हम चाहे इधर राइट कर लें चाहे इधर राइट कर लें, इज इक्वल टू में है तो लिख सकते हैं। तो इस बार हम पहले लिखेंगे angle GEF is equal to, minus करेंगे तो देखो 90 में 10 प्लस कर देंगे 100 हो जाएगा और 26 ये, तो ये हो जाएगा 36, कितना हो जाएगा 36। तो आंसर कितना आ गया GEF is equal to 36 degree. अब हमने दूसरा भी फाइंड कर लिया, अब थर्ड फाइंड करेंगे FGE। इसको मिटा देता हूं। For angle FGE we have, अच्छा एक बात समझो, ये ना ये एक स्ट्रेट लाइन है और यहां से एक लाइन पास हुई है, तो ये दोनों लीनियर पेयर एंगल बनेंगे। क्या बनेंगे? लीनियर पेयर। इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहां पर लीनियर पेयर एंगल का यूज करूंगा। Angle AGE plus angle FGE is equal to 180 degree, reason linear pair, ठीक है। तो इसकी वैल्यू आपको पहले से ही पता है, कितना, इतना 126 डिग्री, तो यहां पर पुट कर देंगे plus angle FGE is equal to 180 degree. ठीक, ये प्लस है, इसको उधर भेजेंगे तो माइनस हो जाएगा, तो यहाँ से हटा देते हैं और यहाँ पे राइट कर देते हैं माइनस 126 डिग्री। तो माइनस करोगे तो मिलेगा क्या, FGE is equal to ten minus six four, seven minus two five, तो आंसर कितना आ जाएगा 54 डिग्री। तो हमने यहाँ पर तीनों आंसर को फाइंड कर लिया है। अब राइट करते हैं, दस angle AGE is equal to 126 degree, angle GEF is equal to 36 degree and angle FGE is equal to 54 degree. तो ये हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। तो आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर लें या फिर स्क्रीनशॉट ले लें।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।